सब कुछ कर नहीं पाऊँगा सब
Hello my dear friends, welcome to the Indian Advance Studies. आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ Bihar Police Fireman के बारे में पूरा डिटेल्स में कि इसके प्रोसेस कैसे और किस तरह से होते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आई ए एस पेपर एक एक्सक्लूसिव और ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पर आपको इससे रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन, अपडेट्स, नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलेंगे। तो फिर पहले मैं यहाँ पे सर्च करूँगी। सर्च करते ही मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ जहाँ पे लिखा है W W W dot I A S paper dot net career. फिर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी। क्लिक करते ही मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ जहाँ पे लिखा है Bihar Police Fireman Recruitment 2022 notification, admit card, exam dates, eligibility, salary and vacancies. आज मैं आपको इस वीडियो में इन सब के बारे में बताने वाली हूँ स्टेप बाय स्टेप कि इसके प्रोसेस कैसे और किस तरह से होते हैं। सो, यहाँ पे इसका कुछ इंट्रोडक्शन दिया गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर आते हैं टेबल ऑफ कंटेंट पे। जैसे कि अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में जानना हो, जैसे कि इंट्रोडक्शन Bihar Police Fireman, या फिर इसके highlights, dates, notification, vacancies, eligibility, application form, application fees, admit card, centre pattern, syllabus, preparation tips, result, cut off, selection process and salary. इन सब में से अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में जानना हो तो फिर आप उस टॉपिक पे क्लिक कीजिएगा और आप न्यू पेज में ऊपर जाएंगे। सो यहाँ पे दिया गया हाईलाइट्स यहाँ पर, जैसे कि नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, किसने ऑर्गेनाइज किया इसको, तो Bihar Central Selection Board of Constable ने इनको स्टार्ट, इसको स्टार्ट किया था। एग्ज़ाम लेवल और स्टेट लेवल का एग्ज़ाम होता है। ईच ईयर साल, हर एक साल होता है, मतलब हर एवरी ईयर्स होते हैं इसे। एप्लीकेशन फॉर्म जो है ऑनलाइन मोड से फिल किया जाता है। एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग है। Selection process, written test, physical, sorry written test, physical efficiency या फिर मेजरमेंट टेस्ट, ये सब होता है तभी आपका सिलेक्शन होता है। लोकेशन ऑफ जॉब, इसकी जो जॉब की लोकेशन है वो Bihar में है और जो लैंग्वेज है वो हिंदी एंड इंग्लिश लैंग्वेज का आपका एग्ज़ाम होता है। फिर यहाँ पे इसका ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है। फिर यहाँ पे हमें एग्ज़ाम Dates, जैसे कि अगर किसी भी चीज़ का डेट आता है, जैसे कि Notification का या फिर application form start date, application form last date, admit card, exam date या फिर रिजल्ट, इन समय से अगर किसी भी चीज़ का डेट आता है तो फिर आपको इस वेबसाइट के थ्रू सबसे पहले पता चल जाएगा। सो, अभी तो किसी भी चीज़ का डेट नहीं आया है। फिर यहाँ पे वैकेंसीज दी गई हैं अलग अलग कैटेगरी के लिए, अलग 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 वैकेंसीज यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे मेल के लिए है, जेंडर जनरल के लिए यहाँ पे सिक्स ट्वेंटी फोर है, ई डब्ल्यू एस के लिए one sixty seven, O B C के लिए वन सेवेंटी नाइन, ऐसे यहाँ पे और भी वैकेंसीज दी गई हैं और ये वैकेंसीज एवरी ईयर चेंज होते रहते हैं। फिर हम आते Eligibility पे। Eligibility होता है कि आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। Eligibility थ्री टाइप्स के होते हैं, nationality, education qualification and age limit. Nationality होता है कि अगर आप इंडिया के हैं तो आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। और एज लिमिट, आपकी एज वो एटीन टू ट्वेंटी फाइव के अंडर में होनी चाहिए। अगर आप एटीन से कम है या फिर ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा हैं तो भी आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन होती है कि अगर आपको ट्वेल्थ पास है तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। फिर हमारा एप्लीकेशन फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म आपको ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू फिल किया जाता है। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं आपको लेटेस्ट अपडेट पे क्लिक करना रहेगा। क्लिक करते आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे जहाँ पे आपको अपना सारी इन्फॉर्मेशन फिल करना रहेगा, जैसे कि आप, आपका name, date of birth, registration number, roll number, password, address, contact number, email ID, सारी इन्फॉर्मेशन आपको देनी रहती है। उसके बाद वहाँ पे आ, हाँ डॉक्यूमेंट्स का भी ऑप्शन दिया रहता है, जैसे कि आपको अपना Aadhaar card, PAN card, driving licence, tenth twelfth का मार्कशीट, फोटोग्राफ, सिग्नेचर, ये सारे डॉक्यूमेंट्स भी चाहिए रहता है। उसके बाद वहाँ पर आपको एप्लीकेशन फ़ीस का भी ऑप्शन दिया रहता है। एप्लीकेशन फ़ीस आप किसी भी तरह दे सकते हैं, जैसे कि net banking, debit card, wallet, UPI, किसी भी तरह आप अपना एप्लीकेशन फ़ीस दे सकते हैं। और अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग फ़ीस होती है, जैसे कि यहाँ पे जनरल सॉरी अनरिजर्व के लिए यहाँ पे फोर फिफ्टी है and S C S T के लिए one hundred and twelve rupees है। सो आप जितना मतलब आपको जितना फ़ीस रहता है आपको उतना देना रहता है। उसके बाद अगर आपने अपना application form, exam date, sorry application fees, document, सारा चीज़ आपने अगर आपने दे दिया है तो फिर आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सॉरी आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है सबमिट कर सकते हैं। फिर अब हम आते हैं admit card. Admit card exam को टेन फिफ्टीन डेज़ पहले आते हैं, ये आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं आपको लेटेस्ट अपडेट पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते आप न्यू पेज में ओपन हो जाएंगे जहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एंड आपको अपना पासवर्ड फिल करना रहता है। अगर आपने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी तो फिर आप अपना Admit Card देख, देख सकेंगे। और अगर आपने अपना Admit Card देख लिया तो फिर आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं या फिर पीडीएफ भी बना सकते हैं अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए। फिर यहाँ पे सेंटर दिया गया है कि आपको एग्ज़ाम सेंटर कहीं पे भी आ सकते हैं, जैसे कि औरंगाबाद है, फिर गया है और पटना है, फिर छपरा, मतलब कहीं पे भी आपको एग्ज़ाम सेंटर जा सकते हैं। फिर हमारा आता है exam pattern. Exam pattern pattern होता है कि आपको कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, कितने क्वेश्चन आएंगे, आपको कितना टाइम मिलेगा, उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है रिटन टेस्ट में हिंदी के लिए hundred question, hundred marks, two two hours का टाइम रहेगा आपको पास आपके पास। इंग्लिश के लिए two hundred hundred question, hundred marks, वैसे math maths social studies and science हर एक चीज़ के लिए यहाँ पे दिया गया। फिर फिजिकल टेस्ट यहाँ पे दिया गया कि आपको कितना रन करना रहता है, लॉन्ग जंप यहाँ पे दिया, शॉर्ट अप दिया गया, मतलब हर एक चीज़ यहाँ पे दिया गया। फिर सिलेबस, सिलेबस में आपको क्या क्या पढ़ना रहता है उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया, जैसे कि हिंदी है, रीजनिंग है, सिविक्स है, history of India, geography of India, English है, पॉलिटिकल साइंस है, मतलब हर एक सब्जेक्ट के बारे में यहाँ पे दिया गया कि आपके लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट रहता है और आपको क्या क्या स्टडी करना रहता है। फिर प्रिपरेशन टिप्स, प्रिपरेशन टिप्स होते हैं कि आपको अपने एग्ज़ाम के लिए किस तरह से प्रिपेयर करना रहता है। तो अपने एग्ज़ाम के लिए आपको टाइम टेबल बनाना रहता है और आपको वही टाइम टेबल फॉलो करना रहता है अपने एग्ज़ाम के लिए, ताकि आपका मार्क्स जो है वो अच्छे नंबर से आप पास हो जाएँ। और आपको सबसे पहले अपने एग्ज़ाम के लिए, सॉरी, अपनी स्टडी के लिए टाइम टेबल बनाना रहता है। उसके बाद आपको, अ, ऐसे प्लेस पे बैठना है जहाँ पे आपको कोई डिस्टर्ब ना करे और आप आराम से स्टडी कर सकें। और स्टडी करते टाइम आपको सारा चीज़ लेके रखना है अपने पास, ताकि आपको बार बार कोई चीज़ के लिए मतलब ढूंढना पड़ना पड़े और आपको परेशानी ना हो। सो, अब हम आते हैं यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन और रिज़ल्ट। रिज़ल्ट एग्ज़ाम के कुछ दिन बाद आती है, या आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहता है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं आपको लेटेस्ट अपडेट पे क्लिक करना रहता है। क्लिक करते हैं आप न्यू पेज में ऊपर जाएंगे जहाँ पे आपको अपना रजिस्टर सॉरी रजिस्ट्रेशन नंबर एंड आपको अपना पासवर्ड फिल करना रहता है। अगर आपने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी तो फिर आप अपना रिज़ल्ट देख सकेंगे, और अगर आपने अपना रिज़ल्ट देख लिया तो फिर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इसका पीडीएफ भी बना सकते हैं अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए। फिर यहाँ पे कट ऑफ मार्क्स दिया गया है अलग अलग कैटेगरी के लिए, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है ऑल राइट्स रिजर्व के लिए आप नाइन्टी एट है, फिर सेवेंटी फोर है minimum marks score and number of candidates to be selected eight hundred and seventeen. ऐसे यहाँ पे अलग हर एक कैटेगरी के लिए दिया गया है। और आपका जो मार्क्स है वो कट ऑफ मार्क्स से ज़्यादा आना चाहिए। अगर आपको इससे कम मार्क्स आया तो फिर आप इसमें सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे और ना ही आपको नहीं मेरिट लिस्ट में आएगा। सिलेक्शन प्रोसेस किस तरह से होगा उसके बारे में यहाँ पे दिया गया, जैसे कि रिटन एग्जाम है, efficiency and physical evaluation and merit list है, इंटरव्यू, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ये सब होने के बाद अगर आपका सारा डॉक्यूमेंट सही है, मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ गया है, इंटरव्यू में भी आप पास हो गए अच्छे नंबर से, रिटन एग्जाम में भी अगर आपका अच्छे नंबर से मार्क्स अच्छे नंबर आया है तो फिर आप इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे Salary एंड बेनिफिट्स दिए गए हैं। यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग सैलरीज होती हैं, सॉरी अलग-अलग अलग-अलग पोस्ट के लोगों के लिए।
और अलग अलग कैटेगरी के लिए यहाँ पे मतलब सॉरी और बेनिफिट्स भी होते हैं इसके कि अगर आपने इसमें अप्लाई किया तो और आप इसमें ज्वाइन हो गए तो फिर आपको इसमें बेनिफिट्स मिलेगा। क्या क्या वर्क करना है तो उन सब के बारे में दिया जाता है। फिर यहाँ पे प्रमोशन एंड करियर ग्रोथ, कुछ टाइम बाद आपको किसी भी पोस्ट में प्रमोशन हो जाएगा, जैसे कि हेड कांस्टेबल है, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर है, सब इंस्पेक्टर एंड इंस्पेक्टर, इन सब में से किसी भी पोस्ट में आपको प्रमोशन हो जाएगा। सो, यहाँ पे कुछ एफ ए क्यूज क्वेश्चन दिए गए हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ये तीन साल में
सो, इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। So thank you so much for watching my video. Thank you.
ये कर।